बड़ा असर देखने को मिला है वेतन विसंगतियां दूर करने के लिए कमेटी का गठन किया गया है सोशल मीडिया पर पुलिस कर्मियों ने ये मुहिम छेडी थी जिस खबर को प्रात्मिक्ता से प्राइम टीवी ने दिखाया था प्राइम टीवी की खबर का बड़ा असर देखने को मिला है जहाँ पर वेतन विसंगतियां दूर करने के लिए अब कमेटी का गठन किया गया है सोशल मीडिया पर पुलिस कर्मियों ने ये मुहिम छेडी थी और हैस्टेग ग्रेट पे अठाइस सो को ट्रेंड कराया था और इस वक्त हमारे साथ विवेक पांडे जुड़ चुके हैं जो कि इस मुहिम से लगातार जुड़े हुए थे उनसे समझने की कोशिश करते हैं विवेक अब तो आप खुश होंगे ना सरकार ने आपकी बात मान ली नहीं देखिए अब कमेटी का गठन कर दिया गया है त और अक्सर ऐसा देखा गया है कि पुलिस इतनी दिवश निकट आने के पहले इस तरह की कमेटिया या इस तरह की वक्तव्य जारी करके लोगों के आत्रोश को ठंडा करने का या लोगने का प्रयास किया जाता है फिर भी अगर सकारात्मान लोग से सरकार इस दिशा में आग करती है तो मैं सरकार का बुरी प्रशंशा करते हुए हार्वी स्वागत करता हूं और उसके लिए बढ़ाई भी दूंगा उनकों कि अध्यापकों का और पुलिस का वेतन किसी जमाने में एक रुपए के अंतर पे वा करता था और आज अध्यापकों का अगर आप ग्रेट पे देखेंगे तो जिस प्रकार से अध्यापक कम से कम सहती अर्दिस चालीजा रुपए पा रहा है और पुलिस का जवान जो है बेसिक उसकी जो सैल्जी है वो 21 सारे 22 जार 23 जार रुपए होती है तो यह जो अंतर है एक पुलिस का पुलिस की वेतन वितंगती में यह बड करने के बाद अध्यापकों का वेतन तीन सो पैसाट रुपए कर दिया गया एक रुपए बड़ा करके चौथे वेतनमान में सिपाही को 950 रुपए दिया गया राजिकंचारियों का 1200 हुआ और सिश्वों का 1150 रुपए पांची वेतन आयो जब लागू किया गया तो सिपा राजिकंचारी का 4000 अध्यापकों का 4500 उसके बाद रामलाल चौरतिया जी की रिट फाइल हुई हाइकोट इलहाबाद में जिसकी हाइकोट ने डारेक्शन किया जाए जो आज इसका दाइरेक्शन के दाइने में ही अच्का हुआ था उस पर पूरी तरह से जो फैसला या ज परकार की तरफ से नहीं रहाए गया हम उम्मीद करते हैं कि यह जिसका मैटी का गठन किया गया है जल्द ही इसका कुछ न कुछ हासिल निकलेगा बहुत बहुत शुक्रिया विवेक जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपनी बात रखने के अ झाल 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 झाल